हम आप सभी वन्यजीर प्रेमियों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत करते हैं। वाइट टाइगर बड़ी बिल्लियों के दुल्लग रिष्टेदारों में से एक है। उनके सफेद कोट के कारण उन्हें अक्सर प्रक्षालिद बाग कहा जाता है। इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, क्योंकि अंत में हम एक ऐसा रहस्य साजा करेंगे जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। सफेद बाग वास्तव में बागों की एक उप प्रजाती है और बंगाल ताइगा के रंजित रूपांतर हैं, जो कभी-कभी भारती उप महादवीब के जंगलों में पाए जाते हैं। यहाँ सफेद बाग के बारे में कुछ रोचक तथ्य हैं। सफेद बागों को उनके नारंगी रिष्टेदारों की तुलना में तेजी से बढ़ते हुए देखा गया है। वे जंग से ही बड़े होते हैं और अपने वैस्क वर्षों में उस पैटन को जारी रखते हैं। सभी बागों की तरह उनकी धारिया उनलियों के निशान की तरह काम करती हैं। किनी भी दो बागों की धारियों का पैटन एक जैसा नहीं होगा। उनकी धारिया भी उनकी त्वचा के रंजक्ता का एक हिस्सा है, जिसका आर्थ है कि यदि मुंदाया जाता है, तो उनकी धारिया अभी भी दिखाई देंगी और उनके सफेद कोट में वापस आ जाएंगी। वागों में होता है, हाला कि यह बेहत दुल्लब है और 10,000 जन्मों में केवल एक बार होता है। स्याम देश की बिल्लियों और हिमाले एक खरगोशों के साथ, वाइप टाइगर में एक एंजाइम होता है जो थंडे तापमान के संपर्क में आने पर उनके फर में प्रतिक्रिया करता है और उन्हें गहरा कर देता है। वाइप टाइगर टाइगर की एक वास्तविक ओप प्रजाती है, जिसे ओप्चारिक रूप से वाइप बंडाल टाइगर के रूप में जाना जाता है। झाल टाइगर के वास्तविक रूप बंडाँक प्रामान के लिए में जाना जाता है।